हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ntpc का जो आप अभी लेवल 4 और लेवल 6 के एग्ज़ाम देकर आए हैं उसके आंसर की के बारे में जो है official NOTICE जो है रेलवे बोर्ड की तरफ से जारी कर दिया गया है। क्या है इस नोटिस के अंदर और कब तक आपकी आंसर की आ जाएगी और कितने दिन तक वो लिंक जो है एक्टिव रहेगा, इस वीडियो में हम सभी पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसके अंदर लिखा हुआ है, ये आपका सीरियल नंबर था, नोटिस नंबर था, और इसके अंदर साफ साफ लिखा हुआ है कि stage two second stage computer based test online level 4 and 6 was conducted in 9/5 को 10/5 को आपका एग्ज़ाम हुआ था। और इसके अंदर in order to enable candidate who appear in this CBT to view their question paper response and answer key link has been provided on the website RRB which will be activated on 13 मई आपका 5 बजे से 8 मई 12 बजे तक आपका रहेगा आपका लिंक जो है एक्टिव। उसके बाद इन्होंने क्या कहा, after viewing their details and as above objection, अगर आपको OBJECTION करने हैं तो OBJECTION के लिए यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है if any regarding the question option and key published can be raised by the candidates which for which the time should fee and proceed in given, यानी कि आपको फ़ी भी देनी होगी इस बार, जैसे कि आरआरबी रखता है अगर आप उन उस पर OBJECTION करते हैं तो किसी सवाल पे। तो ये पॉइंट दिए हुए हैं, दो पॉइंट के अंदर ये बताया गया है। Viewing and raising and objection against the questions options and keys and online fee payment जो है आपका 13 से जो है स्टार्ट हो जाएगा ऑनवर्ड, और आपका जो क्लोजिंग होगा यानी कि जितने दिन तक आपकी आंसर की रहेगी लिंक एक्टिव रहेगा जब तक आप अपनी पेमेंट और OBJECTION राइज कर सकते हैं, उसके बाद नहीं कर सकते। और OBJECTION के लिए आपकी फ़ीस क्या होने वाली है, तो OBJECTION के लिए आपकी पचास रुपये फ़ीस होने वाली है प्लस एप्लीकेशन बैंक सर्विस, यानी कि पचास रुपये और जो आपका बैंक चार्ज होगा वो भी आपका लगेगा। पेमेंट मेथड अगर देख लिया जाए तो आप डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, all bank RuPay debit cards, Visa card SBI का, मास्टर कार्ड और अदर बैंक जो हैं Visa Master debit card can't be use, यानी कि ये आपका नहीं चलेगा।
इसके अंदर प्रोसीजर जो है आपका राइजिंग OBJECTION का, वो आप देख लेते हैं कैसे आप OBJECTION कर सकते हैं। The details procedure with necessary guideline will be available in the link provided on the web official website. यानी कि कैसे आपको करना है OBJECTION राइज, वो जब आपकी आंसर की खुलेगी तो वहाँ पर लिंक खुलेगा OBJECTION के लिए, आप वहाँ पर जाइएगा, अपना OBJECTION और क्वेश्चन का जो है सीरियल नंबर वहाँ पे लिखिएगा तो आप वहाँ पे बता सकते हैं। और उसके मार्क फॉर रिव्यू में आप ये भी बताएं कि ऑप्शन गलत है या सवाल गलत है। उसके बाद आपको एक अपने आंसर को सपोर्ट के लिए एक जो किताब की फ़ोटो या फिर जहाँ से भी आपको लगता है कि ये गलत हो सकता है साबित, वो आपको एविडेंस अपलोड करना होगा। उसके बाद जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपका पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। पेमेंट के बाद आपका OBJECTION जो है वो लग जाएगा। वही इन्होंने यहाँ पे टाइम बता दिया है, लास्ट टाइम जो है आंसर इसका OBJECTION का। फिफ्थ पॉइंट में हम देखते हैं, the decision of RRB on the objection raise shall be finally and binding and no further corresponding shall be entertained for the candidate in the matter. इसके अंदर इन्होंने बता दिया है कि कैंडिडेट का जो OBJECTION राइज करेंगे वो फाइनल बाइंडिंग में होगा, no further corresponding shall be entertained. इसके अंदर मैंने आपको बता दिया है कि कैसे आपका OBJECTION राइज होगा और कितनी आपकी पेमेंट लगेगी और कब से कब तक जो है आपकी डेट है आप OBJECTION कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो हो सकता है कि जैसे ही आपने CBT 2 दिया है तो बहुत जल्दी में आंसर की आ चुकी है, तो जल्दी ही जल्दी अब लेवल 5, 4, 5, 3 और 2 की जो है exam date भी आने ही वाली है, तो आप प्रिपेयर हो जाइए। जिनका भी इस लेवल के लिए एग्ज़ाम क्वालिफाई हुआ है वो ज़ोरों शोरों से अभी तैयारी में लग जाइए, अब टाइम नहीं बचा है क्योंकि रेलवे बहुत जल्दी में है। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट की अपडेट आएगा जब आर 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 बी की तरफ से, तब तक के लिए धन्यवाद।